पश्चिम बंगाल सरकार ममता बानजी जन्होंने कहा है कि हमें सहायता नहीं मिल रही है अब श्रमिक स्पेशल पर भी मैं उस पर चातियों की मज़़ूरों पर अलग से हम लोग चर्चा करें लेकिन उन्होंने लगातार ये कहा कि जितनी मदद मिलनी चाहिए राज्यों को प 70,000 करोड का घरीब कल्यान प्रकेज और उसके अलावे भी 12,000 करोड रुपिया एंडी आरेप फंड के भेजे गए वीत्तमंत्रा लेके द्वारा भी और 22,000 करोड भेजे गए धेर सारी सहायता बेजी है मगर केंडर सरकार की भी एक मरियादा है जैसे मैं आपको बताता हूं कुल 41 करोड लोगों को 53,000 करोड रुपिया सीधा उनके बैंक एकाउंट के अंडर डाल दिया गया है अब यह सभी राज्यों में गया है कोई एक राज्य में सिर्फ विजे भी सासित राज्यों में नहीं गया है बंगाल में भी गया है पंजाब में भी गया है महराष्ट में भी गया है केरल में भी गया है तमिलनाड में भी गया है जनों के एकाउंट में अठाई सो करोड से ज्यादा एमाउंट हमने डाल दी है मैं मानता हूं ये सभी राज्यों के अंदर जो नीडी लोग है जिनको जरूरत है उन लोगों तक पहुंचा है पियाम किसान योदना के तहर लगबग सवा आठ करोड किसानों के बैंक ये ये भी सभी देश के सभी किसानों के वहां पहुंचा है लगबग लगबग जो कंस्ट्रक्शन के काम में स्रमिक जुड़े हुई है यसे सवा 2 करोर स्रमिकों के एकाउंट में 4 करोड रुपया 4,000 करोड रुपया डाल दिया गया है और लगबग लगबग अनाज की हम बात करें जो भारा सरकार के द्वारा वित्र किया है लगबग लगबग 83.87 लाख मेट रिटन अनाज के इतिन मैंनों में बाटा गया है मैं मानता हूं ये सब राज्यों को ही दिया गया है राज्यों को उनके खर्चे के लिए भी शुरुवाती खर्चे के लिए भी अब जो 20 लाख करोड का पैकेज हमने गोशना किया है वो 20 लाख करोड रूपे का पैकेज भी जिन जिन इकायों को मिलने वाला है वो सभी राज्यों में है दगब डेड़ लाख टंड से ज़्यादा तो हमने दलहन बेजी है इस सारी सहायता राज्यों को बेजी है ऐसा नहीं है नहीं बेजी है हाँ अपना एक नजरिया होता है जादे मांग करना और जादे मोदी जी के साथ अपने राज्य का पक्स रखना इसमें बहुत बुराई नहीं देखता है इसा होता रहता है राज्य मांगते भी है परन्तु मैं इतना सुनिश्चीत रूप से कहना चाहता हूं कि इतनी बड़ी महामारी में आज तक कि किसी भी संकट से ज्यादा पैसा भारत सरकाने राज्यों को बिजा है